Warm welcome to my channel. तो दोस्तों वीडियो में हम बात करने वाले हैं HERITAGE FOODS के RIGHTS ISSUE के बारे में। सो दोस्तों काफ़ी लोगों ने मुझे पूछा कि इतना सारा मैं राइट्स का जो वीडियो कवर करता हूँ सारे टॉपिक्स पे, आ, इस पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में मैंने अभी तक वीडियो नहीं बनाया। सो दोस्तों कहीं ना कहीं थोड़ा सा उतना मुझे लुक्रेटिव नहीं लगा है ये वीडियो, लाइक इस टॉपिक पे बात करना, लेकिन फिर भी क्योंकि आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया है तो मुझे लगा कि थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करूँ। ऑब्वियसली थंबनेल पे आपने देखा होगा कि ये अपॉर्चुनिटी है या फिर ये एक धोखा हो रहा है, कंपनी आपके साथ में क्या कर रही है, ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन हम वीडियो में डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे ताकि आप इन्वेस्ट करने से पहले आपको एक आइडिया लग जाए कि आप सही डिसीजन ले रहे हो या नहीं। सबसे पहले दोस्तों अगर हम देखें स्टॉक का प्राइस जो कि HERITAGE FOODS अभी ट्रेड कर रहा है, that is three hundred and sixty seven rupees eighty पैसे, तीन सौ पचास ही हम राउंड फिगर में पकड़ के चलते हैं ताकि परसेंटेज कैलकुलेशन करने में ईजी हो। 367 के प्राइस पे ये जो स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है, लास्ट अगर आप पाँच दिन या फिर आप एक महीने का सिचुएशन देखो, ओवरऑल मार्केट जैसा बिल्कुल डेड है, बिल्कुल लाइक एक स्ट्रेट लाइन पे चल रहा है, यहाँ पे भी बिल्कुल ज़्यादा मूवमेंट आपको देखने को नहीं मिल रहा है। हालाँकि यहाँ पे स्टॉक में बहुत एक उछाल हुआ है एंड बहुत ज़्यादा न्यूज़ आया है एंड स्टॉक में बहुत एक लुक्रेटिव डील आपको मिला है, तो ये सारी चीज़ें क्या एक्चुअली इसका लॉजिक है वो हम समझते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसको समझने के लिए आपके पास एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये करना है कि आपको बीएसई के वेबसाइट पे जाना है, जाके आपको सर्कुलर पढ़ना है। सर्कुलर आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी ऑफर क्या कर रही है। तो सबसे पहले सिंपल दो तीन चीज़ें हैं यहाँ पे एक RIGHTS ISSUE में। सबसे पहला होता है कि राइट्स का जो है रिकॉर्ड डेट, कब तक अगर आपके पास शेयर्स है आप कंपनी के जो राइट्स जो ये इशू हो रहा है इस पर आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो so the record date company that is given is Friday twentieth of January. So I am making this video on sixteen, आज मैं सोलह को बना रहा हूँ, तो सत्रह अठारह उन्नीस बीस अभी चार दिन, तो फ्राइडे रिकॉर्ड डेट है। तो फ्राइडे से पहले जिन लोगों के डीमैट अकाउंट में ये शेयर होगा उनको राइट्स के लिए एलिजिबिलिटी आ जाएगा। ये तो हो गया पहला चीज़। जो दूसरा कंडीशन है, दूसरा कंडीशन है कि जो एंटाइटलमेंट है या फिर क्या रेशियो है जिस रेशियो पे आपको RIGHTS ISSUE मिल रहा है। तो यहाँ पे जो एंटाइटलमेंट रेशियो है that is one is to one. One is to one का मतलब क्या है कि हर एक शेयर के बदले एक शेयर अगर आप राइट्स अप्लाई कर सकते हो। One is to one, every person who is having hold, holding hundred shares can apply hundred right share. ये सिंपल चीज़ हो गया। तीसरी चीज़ें हैं, ये उतना ज़्यादा मायने नहीं रखता है, फिर भी मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप देख सकते हो four crore sixty three lakh ninety eight thousand यहाँ पे जो शेयर्स है वो company as a RIGHTS ISSUE कर रही है। फेस वैल्यू उसका फाइव है। आ, अभी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कंपनी कितना मार्केट से उठा रही है, तो कंपनी को ट्वेंटी थ्री करोड़ रुपए मार्केट से एज अ राइट्स कंपनी उठा रही है एंड उसके बदले में आपने देखा कि four crore sixty three lakh shares company बांट रही है। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ट्रिकी चीज़ यहाँ पे है दोस्तों कि कंपनी जो शेयर है वो केवल पाँच रुपए पे दे रही है। तो obviously if you calculate the value that is three sixty seven is the current market price, so five divide by three sixty seven into hundred if I do, so basically for a share of three sixty seven you are just paying one point three percent. It's, it's approximately negligible. So ninety-eight percent discount that you are getting.
If you are a eligible shareholder, you are going to just pay five rupees and become a shareholder and get the rights entitlement. अभी यहाँ पे दोस्तों एक कैच है, आपको समझने की ज़रूरत यहाँ पे ये है कि अगर आपको लग रहा है कि यहाँ आप पार्टिसिपेट करोगे पाँच रुपये में आपको शेयर मिल रहा है तो ये बिल्कुल सही है, पाँच रुपये में ही आपको शेयर मिलेगा। लेकिन क्या है कि कंपनी जब भी वन इस टू वन के हिसाब से आपको शेयर देने वाली है, वो शेयर क्या होगा, कंपनी लिक्विडेट भी करेगी। तो ऑब्वियसली आपको दो तीन चीज़ें मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हो, जैसा कि मैंने बताया था कि जो इश्यू साइज़ है दैट इज़ 46 लैक्स, यहाँ पे 46, अम, जो, अ, करोड़ शेयर है, ये कंपनी, अ, 46 लैक्स जो शेयर है वो कंपनी एज अ राइट्स आपको दे रही है। पाँच रुपये के प्राइस पे आप बाई कर सकते हो, फाइव रुपये रुपीज़ पे कर सकते हो। इसका मतलब क्या है, 23 करोड़ जो है वो कंपनी के अकाउंट में आ जाएगा। ऑब्वियसली कंपनी के हिसाब से अगर आप देखो तो बहुत ज़्यादा इसमें वैल्यूएशन नहीं है, बहुत ज़्यादा कंपनी को इतना ज़्यादा पैसे की ज़रूरत भी नहीं है, twenty three crore is a very small amount. लेकिन यहाँ पे होने क्या वाला है, होने ये वाला है कि दोस्तों बहुत ज़्यादा जो कंपनी में शेयर्स है वो लिक्विडेट हो जाएगा। अभी जहाँ पे आप पकड़ के चलो, जहाँ 100 शेयर्स है वहीं कंपनी अगर 100 शेयर्स और लेके आ रही है तो आपके पास टोटल हो गए 200 शेयर्स। तो बिल्कुल जो शेयर का प्राइस है वो टूट के हाफ हो जाएगा, क्योंकि वन इस टू वन पे यहाँ पे लिक्विडेट हो रहा है। तो उससे फ़ायदा ये होगा कंपनी को कि जो जो बड़े शेयर होल्डर है या फिर जो प्रोमोटर्स है उनको अगर फ्रेश एंट्री करना हो, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स में कोई दिक्कत नहीं है, उनको अगर फ्रेश एंट्री करना हो तो वो उस प्राइस पे फ्रेश एंट्री कर पाएंगे। तो यहाँ पे शेयर का प्राइस क्या होगा, सो ये थ्री सिक्सटी रुपीज़ का जो शेयर का प्राइस है, आपको दो तीन अगर इंपॉर्टेंट मैं डेट्स के बारे में बात करूं तो ऑब्वियसली रिकॉर्ड डेट पहले हमने डिस्कस कर लिया है। जो बिड ओपन हो रहा है वो थर्टीएथ जनवरी को ओपन होगा एंड जो क्लोज हो रहा है that is thirteenth of February. तो हमेशा टू वीक्स का अप्रॉक्सीमेट टाइम मिलता है, तो ये दो हफ्ते के अंदर में आपको शेयर्स बाई सेल जो भी आपको करना है, रिनाउंसिएशन करना है, जब भी इसका राइट्स एंटाइटल हो जाएगा, जब राइट्स इसके लिस्ट हो जाएंगे, जो आर ई नाम के शेयर्स ट्रेड होते हैं, मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए, आप पुराने देख सकते हो। जब भी वो होगा मैं एक फॉलो वीडियो ज़रूर इसमें डाल दूंगा। लेकिन अभी के लिए ये तीस तारीख से लेकर तेरह तारीख तक के बीच में आपको बाई सेल जो भी करना है आपको करना है। पाँच रुपये जो आपको पे करना है आपको अपने एस बी आई अकाउंट से करना है या फिर आप आर वैप अकाउंट से भी अप्लाई कर सकते हो। दो ही तरीका है, ऑनलाइन ही तरीका है, इस बार कोई ऑफलाइन नहीं है। जनरली कोविड के बाद से ऑफलाइन का प्रोसेस जो है वो राइट्स के लिए बंद हो गया है। अभी यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि शेयर पे क्या इंपैक्ट होगा। सो दोस्तों ये भी जो फाइव रुपीज़ पे अगर आप शेयर बाई करते हो, अभी शेयर का प्राइस है three sixty rupees. So obviously जब लिक्विडेट होगा company, so three sixty plus five divide by two, तो कहीं ना कहीं वन एट्टी टू रुपीज़ है जो, जो कि प्राइस पे ये शेयर आपको ट्रेड होता हुआ दिखेगा। कब दिखेगा? जब ये ऑफर यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। क्रेडिट डेट, लिस्टिंग डेट अभी कंपनी ने अनाउंस नहीं किया है, तो जनरली वो क्लोज होने के एक हफ्ते के बाद जनरली होता है। तो आप पकड़ के चलो फरवरी के बीस बाईस तारीख तक ये शेयर आपको लिस्ट होता हुआ दिखेगा एंड वो जो शेयर्स है वो वन एट्टी टू रुपीज़ पे आपको ट्रेड होता हुआ दिखेगा। अब यहाँ पे दो चीज़ें आप कर सकते हो। अगर आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हो तो एंड आपका जो शेयर का जो आपने बाई किया हुआ है, अगर आपने बहुत महंगा लिया हुआ है तो आपके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा कि पाँच रुपये में आप शेयर ले लो और आप उसको एवरेज करो। क्योंकि अगर मैं HERITAGE FOODS के बारे में थोड़ा सा मैं पुराना देखो मान के चलते अपने एक साल पहले शेयर लिए तो कहीं ना कहीं आपका साढ़े चार सौ रुपये पे शेयर लिया हुआ है। तो फोर, फोर फिफ्टी पे अगर आपने शेयर लिया हुआ है इसके साथ आप अगर पाँच रुपये इन्वेस्ट करोगे तो आपके जो शेयर्स है वो डबल हो जाएंगे। एंड इसको मैं अगर डिवाइड करता हूँ तो आपका एवरेज कॉस्ट प्राइस आ जाएगा 227। ऑब्वियसली 227 आने के बावजूद यहाँ पे प्राइस में डिफरेंस आएगा क्योंकि ये भी 180 हो जा रहा है, लेकिन ऑब्वियसली आपका जो मार्जिन है वो बहुत कम हो रहा है, क्योंकि जहाँ साढ़े चार सौ पे आपका शेयर था आपने पाँच रुपये में लिया है, बिल्कुल इस लेवल पे लेके आपने एक एवरेज पहुँचाया है, तो which is a very good point averaging के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन जिनके पास शेयर नहीं है क्या उनको बाई करना चाहिए? तो यहाँ पे दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि पहले आप शेयर्स बाई करो, उसके बाद आप रिकॉर्ड डेट तक वेट करो, उसके बाद आप पाँच रुपये यहाँ पे पे करो अलग से एसबा में जाके, उसके बाद फिर आप तेरह तारीख तक वेट करो, उसके बाद जब क्रेडिट होगा उसके लिए वेट करो, एंड then finally जब ये प्राइस आपको ट्रेड होता हुआ दिखेगा वहाँ अगर शेयर ऊपर जाता है तो फिर भी सही है, अगर नीचे चला गया तो आपका पैसा फंस गया, ऊपर चला भी जाता है तो पाँच दस रुपये का मूवमेंट होगा, उस पर ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगा। एक सौ अस्सी का शेयर बहुत ज़्यादा होगा तो दो सौ रुपये चला जाएगा। तो मुझे नहीं लगता है दस पंद्रह बीस रुपये के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट देने का कोई मतलब है। तो यहाँ पे बेहतर यही होगा कि जब ये शेयर एक्स राइट हो, जब ये शेयर का जो नया लिस्टिंग है वो क्रेडिट हो जाए, वो क्रेडिट होने के बाद में भले ही आप ओपन मार्केट से बाई करो, क्योंकि उस समय पे यही शेयर आपको एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रुपये के भाव पे मिलेगा, तो आप उस समय पे आराम से ले सकते हो। लेकिन जो लोग शेयर होल्डर है, जो एग्जिस्टिंग ऑलरेडी जिनके पास रखा हुआ है, तो वो आराम से पाँच रुपये के भाव पे अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि ये डील तो बेहतरीन डील है, इसमें कोई दोरा है नहीं। पाँच रुपये में आपको किसी भी कंपनी का शेयर नहीं मिलेगा, तो अगर आप यहाँ पे आपको मिल रहा है, ये डेफिनेटली एक बहुत बेहतरीन, आप देख सकते हो यहाँ सिक्स फिफ्टी सेवन इसका कंपनी का टोटल एसेट है इस साल का, इस क्वार्टर जस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी टू जो खत्म हुआ है इस फाइनेंशियल ईयर में, नेटवर्थ सिक्स फिफ्टी सेवन का है। तो ये नेटवर्थ प्रॉफिट ऑफिट निकाल के उसके बाद आया है। वहाँ पे कंपनी जो है, आ, जो राइट्स निकाल ले रही है दैट इज़ ट्वेंटी थ्री करोड़। आप देख सकते हो इसका कितना एक फ्रैक्शन हिस्सा है, तो उसमें कोई बड़ा बात है नहीं कंपनी के लिए। तो ये फंड कंपनी बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं कर रही है, कुछ इनसाइडर कुछ गेम चल रहा है, कंपनी को चाहिए पैसा, किसी को देना है, या फिर कोई बड़ा प्रमोटर है जो ऑनबोर्ड होने वाला है, there could be lot of reasons why this rights came in. Lucrative बहुत ज़्यादा नहीं है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर के लिए डेफिनेटली फ़ायदेमंद है। मुझसे अगर आप पूछो, मैं हेरिटेज का शेयर होल्ड नहीं कर रहा हूँ तो मैं राइट्स में अप्लाई भी नहीं करूँगा, लेकिन एक बार जब ये राइट्स एक्स हो जाए एक सौ सत्तर अस्सी पे भाव पे अगर मुझे मिले तो डेफिनेटली मैं एक बार कोशिश करूँगा कि उस पर एंट्री लूँ। वीडियो में बनाने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कंटेंट लॉजिकल लगा चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करके चले एंड बेल आइकन भी प्रेस करके रखें ताकि कभी भी कोई भी वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना करो। कोई भी डाउट हो, आपको पता है मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ, सारे कमेंट के रिप्लाई भी करता हूँ, कोशिश करूँगा जल्द से जल्द आपके क्वेरीज दूर करूँ। एंड, uh, इसके बाद कोई भी जब भी राइट्स इसका आता है तो इस पर मैं फॉलोअप वीडियो भी डाल दूंगा। आप चाहो तो मुझे सोशल मीडिया, Twitter, Telegram पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो में बनाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हाजिर होता हूँ बहुत जल्द। Thank you so much.